हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं किया है एसीवी की टीम इस दलाल से पूचताच कर रही है जोगपुर ग्रामेंट एसीवी की टीम ने बार्ड में जिले की सेड़वा में कारवाई को अंजाम देते हुए एक दलाल को अट्रह हजार की रीश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफतार किया दरसल करीब ग्यारा म भाग एस जेडी कारेला बार्ड मेर में कारेलत अधिकारी वा कर्मचारियों के नाम से पीड़ित से 18,000 की रीश्वत की डिमांड की गई थी जिस पर पीड़ित ने जोगपुर ग्रामेंट एसीबी में इसकी शिकायत की थी एसीबी ने शिकायत का सत्यापन करवाया और उसके बाद उसे ट्राम करने की योजना बनाई दलाल कारवाय के शक के बाद मौके से हो गया था फरार उसके आधार पर जब पीड़ित व्यक्ती 18,000 रुपे की राशी देने के लिए दलाल के पांस पहुचा और दलाल की डिमा लेकर मौके से भाग गया जिसके बाद एसीबी की टीम ने साथ किलो मीटर तक पीछा कर ग्राप अधनम का ताला से आरूपी दलाल शम्होराम को दस्ताब कर लिया जोग्पुर ग्रामेर एसीबी के एसपी भोपाल सेंग लखावत ने बताया सेडवा थर्मी 24 शनवडी 2020 को शंकर भील निवासी बुरान का तला ने SCST Act सहित कई धाराओं में मामला दर्च करवाया था इस मामले में आधारिक सहायता की रूप में सरकार की ओर से प्रावधान की तहट एक लाग रुपे की राशी कलेक्टर की ओर से स्वीकृत की गई उक्त अहर्तिक सहायता राशी खाते में जमा करने के बाद 18% कमिशन सामाजिक न्याय एवं अधिकारिक्ता विभाग SJED काराला बार्ड मेर में कारेरत अधिकारी वकर्मचारियों की नाम से पेड़त से 18,000 की रीश्वत की दिमान की गई जिसका सत्याफन करवाय गया और उसके बाद ट्राप करते हुए दलाल शंबुराम मेगवाल निवासी ताल सर ने रीश्वत लेते हुए दस्ताप किया गया और उससे पूछ साच की जारी है जागरुक टिबिकले बार्ड में से ठाकरा राम मेगवाल की रिपोर्ट